अब दोस्तों, आज हम आपके अलिए जो HVAC से रेलेटिट वीडियो लेके आए हैं, काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट थी के इसके उपर इंटर्व्यू में बनाओ तो यह मैंने पार्ट टू बना रहा हूं, जो इंटर्वीऊ से रेलेटिटिट मैंने पार्ट वन की वीड इंट्रवी देनेगे हैं अब दोस्तों इस वीडियो में आपको दो तर्स तीन बाते बताना चाहता हूं वो अपने जहन में रख लें वो बहुत जोरी होती हैं वो आपको काफी फाइदा दे सकती हैं अगर आप किसी जगा पर इंटर्वे देनें की है सबसे पहली बात अगर आप जाते हैं जो तरिके से ग्रिटिंगउ एलो हाई करें सेकिंड नम्बर पर आप उनको समझ़ें उनके क्वैस्चन को समझ़ें क्वैस्चन समझने से क्या मुराद है कि अगर आप किसी जगा पे इंट्वी देने के हैं तो आपसे question करता है किसी चीज़ की definition पूछता है आप उसको उसकी definition ही बताएं उसकी working ना बताएं working से क्या मुराद है अगर वो पूछता है compressor क्या होता है आप उसको compressor की definition बताएं ना कि उसको refrigeration cycle में वो जो काम करता है वो बताएं इन दोनों चीज़ों का ख्यार रखें कि आप से पूछा क्या जा रहा है और आप बता क्या रहे हैं इट्समिक अगर आप से definition पूछी जाती है तो फिर आप definition बताएं अगर आप से किसी चीज़ के working पूछी जाती है तो फिर आप उसकी working बताएं ये दोनों चीज़ों को ख्यार रखें इनको अपस में मरजना करें second number पे आप उनको short answer दें जितना भी maximum short हो सकता है इसको या नहीं के जितना भी short और complete answer हो सकता है उसको आप दें जितना भी मुक्तसर जवाब हो सकता है और उसमें तमाम जवाब माजूद हो वो आपते तो उसके लिए second number पे थर्ड number पे आप technically words के इस्तमाल करें अगर आप technical interview के लिए हैं तो technically words इस्तमाल करें तो आपका interview काफी अच्छे number से clear हो सकता है तो दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ ये interview किन लोगों के लिए है इसी technician मिसाल के तोर पे अगर किसी ने तीन साल का डप्लोमा किया हुआ है दो साल का certificate है या फिर उसके पास दो साल का experience है फिल्ड में और वो एक दो साल काम कर चुका है अब वो चाहता है किसी छोटी company से छोड़ के वो किसी बड़ी company में interview देने के लिए जाए तो ये उसके लिए है बिल्कुल एक simple से questions है इसमें जिन चीज़ों का आपको पता होना चाहिए जरूरी तो अब हम start करते है आज की वीडियो अब वो ये common सा question है जो हर किसी hvacist के बंदे से लाजमी पुछा जाता है इसको upgrade कर दिया जाता है अगर किसी बड़ी post के लिए तो इसको upgrade कर दिया जाता है कडंसर कडंसर से लिक्वर्ड लाइन के लिक्वर्ड लाइन से expansion वा लगिया कैप्लियू ट्यूब कैप्लियू ट्यूब से बाद evaporator evaporator के बाद आपका जो section line section line के जरीए आपका compressor अब दोस्तों इसमें आप lines का ख्यार रखें आपको lines का पता नहीं कौन सी section line कौन किसी discharge line कौन सी liquid line इन line का आप ख्याल रखें उसके बाद क्योंकि जब आप यह refrigeration cycle बता देंगे तो फिर उस आपको इसी refrigeration cycle से question निकलते जाएंगे और वो आप से step by step पूछता जाएगा जो मैं बताऊंगा में भी इन में से काफी question हर question ना आए लेकिन ज्यादतर question इसी से ब दोर पे अब वो स्टार्ट करेगा आप से question पूछना step by step मैं तमाम बताता जाओंगा compressor से अब compressor से related क्या question बन सकते हैं compressor से आप से पूछ सकता है कि वह compressor क्या है compressor क्या होता है आप उसको बताएं एक ऐसी डिवाइस है यह बेसिकली compressor की definition बता रहा हूं compressor एक ऐसी डिवाइस है जो gases को बताएं कि जो low pressure gases को high pressure gases में convert करता है उनके volume को कम करके यह होगी उसकी definition यह बिलकुल एक short सी और मुकमल definition है compressor की अब यह compressor आप देखते हैं दूसरे compressor भी हो सकते हैं air के भी compressor हो सकते हैं आप गाडियों में हवाब रवाने जाते हैं वो भी compressor किलाते हैं इन में तमाम compressor की definition आगी अब वो पूछेगा compressor का refrigeration cycle में क्या काम होता है अब उसको आप refrigeration cycle के अंदर working बताएं अब वो किस तरीके से बताएंगे आप उनको बताएं कि यह low pressure low temperature वेपर्स को suction करता है और उनको high temperature high pressure वेपर में convert कर देता है अब यह इसका refrigeration cycle में काम है कि low pressure refrigerant को suction करता है और इ high pressure और high temperature refrigerant में वो कहेगा वो उससे जो अगला question हो सकता है कि ठीक है इनको high low pressure से high pressure में तो convert कर दिया लेकिन इसका temperature कैसे बढ़ा तो फिर आता है कि आप उनको बताएं कि जब temperature बढ़ता है तो pressure बढ़ता है और जब pressure बढ़ेगा तो temperature बढ़ेगा इट्स मीन के यह आप पसमे directly proportional है अगर एक चीज़ बढ़ेगी temperature बढ़ेगा तो pressure बढ़ेगा ठीक है फिर वो आपके question से satisfy हो जाएगा अब फिर उससे next question क्या हो सकता है वो पूछ सकता है कि भाई compressor जो है इसमें कितने types होते हैं compressor के फिर आप उनको बताएं जो compressor की types हैं वो आप उनको बता दे हर्मेटि क्योंकि आप अभी AC determination के reply करें तो आप start वहां से करें जिस field में आपने काम कर रहा हैं आप उनको बताएं हर्मेटिक compressor सेमी हर्मेटिक compressor फिर उसके बाद आप उनको बताएं और open drive compressor या open type compressor उसके बाद आप उनको बतादें सक्रोल डाइप compressor होते हैं इसमें पिर बहुत आप इतनी भी बता देंगे तो वह आपके question से अब इनमें से भी question वो कर सकता है कि हर्मेटिक कौन से होते हैं समी हर्मेटिक कौन से होते हैं आप उनको बताएं शौट वर्ड में हर्मेटिक Aisy compressor होते हैं जिनकी motor और piston एक shell में होता है और वह weld किया होता है उसको आप खोल नहीं सक सकते हैं उसके बाद open drive कौन से होते हैं open drive इससे compressor जिनकी motor रड़ा होती है और उनके piston रड़ा होते है उनको एक shaft की मज़से जोड़ दिया जाता है इनको आप कहते है open डाइब compressor उसके बाद स्क्रॉल compressor लूटरी compressor यह भी आप उनको बता सकते हैं उसके बाद वह आप से पूछ सकता है जी सेंट्रिफिकल कॉंड कंप्रेसर कहां पर इस्थमाल होते हैं आप उनको बड़े बड़े पर माने पर चिलर में क्योंकि आपने इनको पर काम नहीं किया हुआ बिला शुबा लेकिन आपने यह पड़ा दुरूरा है अपने में उसके बाद दोस्तों कंप्रेसर की टाइप सोगें कंप्रेसर की टाइप के बाद वह आप से पूछ सकता है कंप्रेसर की कपैस्टी इट्स मिन के वह एक टन के कंप्रेसर एक टन का इसी है तो वह कितने अंपेर लेगा वह कंप्रेसर कितने अंपेर लेगा आप उनको ब क्पेस्टर एक 10 के क्पेस्टर के साथ को इस्तमाल करती हैं आप उनको बता देए उसके बाद दोस्तों वह आजयेगा अब यह सो गया फिर उसके बाद वह आप से क्वेस्टिं आपकी डिस्चार्ज लाएन के ओपर भी कर सकता है कि आपने जो बताया है चार्ज लेन है यहां पे क्या होता है आपका जो कंप्रेसर का डिश्चार्ज प्रेशर क्या होता है यानि कि डिश्चार्ज लेन में जो प्रेशर है वो आपका कितना होता है आप उनको बताएं कि जो प्रेशर है सर वो डिफरेंट गैसी का डिफरेंट होता है सबसे पहले आ इनका क्या डिश्चार्ज प्रेशर क्या हो सकता है और इनका टमप्रेचर क्या हो सकता है आप उनको बताएं जो डिश्चार्ज टमप्रेचर है वो तक्रीबन आपका 80 सेंटी ग्रेड से 95 सेंटी ग्रेड आपका टमप्रेचर हो सकता है उसके लावा वो आपसे पूछ सकता है जी डिस्चार्ज जो प्रेशर है आर बाइस का वो कितना हो सकता है और सक्षन प्रेशर कितना हो सकता है कंप्रेशर जो सक्षन कर रहा है और जो डिस्चार्ज कर रहा है वो प्रेशर कितना हो सकता है आप उनको बताएं जो डिस्चार्ज है वो हमारा 240 से आप 280 तक हो सकता है और जो suction है वो आपका 68 यानि के 70 के पास suction pressure हो सकता है तो इस तरीके से आप उनको question जो आप दे सकते हैं फिर वो कहेगा discharge line जो है वो कहां पर connect होती है किम दो parts को आपस में मिलाती है आप उनको बताएं जो discharge line है एक side उसका compressor को इससे connected होता है और दूसरा हमारे कडंसर यहनि के कडंसर की जो in line है और compressor की जो discharge line है वो हमारी discharge line कहलाती है अब रेफ्रिजेंट चलीगी हमारे कडंसर में अब वो कडंसर से related कुछ question कर सकता है आपसे अब कडंसर से related कौन से question हो सकते हैं कडंसर से related यह question हो सकते हैं के भई सबसे पहले आप बताएं कडंसर कितने types के होते हैं ठीक है यहां कडंसर की definition सबसे पहले वो पूछ लेता है कडंसर की definition क्या होती है अब दोस्तों बात समझने की यह है कि वो आपको गुमाप राके question करेगा simple आपसे question ही करेगा simple तो हर कोई बता देगा technically words में आप उनको यह बताएं कि कडंसर एक ऐसी डिवाइस है जो जिसमें से अगर हम हरारत को खारिज करते हैं तो जो gas होती है उसमें वो liquid बन जाती है यहां एक ऐसी डिवाइस है जिसको जिसके heat transfer करती है basically कई दोस्ते हैं वो इ heat exchanger बोल सकते हैं आप उनको बताएं कि कडंसर को खाली heat exchanger नहीं आप बोल सकते अब heat exchanger की वो definition पूर सकता है और साथ में वो कडंसर की definition तो मैंने आपको बता दी कि ऐसी डिवाइस जिसमें से अगर हम हरारत को खारिज करते हैं तो क्या होता है heat खारिज होने के बाद साथ- leverage rent है उसकी शकल तबदील हो रही हैUDเชंशर के अंदर हमेशा gas in होती है और WHave हृषको liquid में connect करता है अब highly exchanger और वह पूछ सकता है heat exchanger और juden टाइब heat exchanger में क्या फर्ण होता है heat exchanger और juden सर टाइब heat exchanger में क्या फ़र्ण होता है अब दोस्तों समझने की बात या है कि कछ लोग heat transition कडंसर नहीं को बोलते हैं इसा नहीं होता इसके साथ काम होता यहाँ पे इसकी शिबल यह और की तबदील हो रही होती है तो आप उनको यह सहे काम होगे वहां gas होगी वो liquid में convert हो रही होगी कडंसर का लफ़ जहां भी इस्तमाल होगा वहां पे gas हमारी liquid में convert हो रही होगी ठीक है ये इसकी basically फरक है heat exchanger और कडंसर type heat exchanger में उसके बाद उसका next question ये हो सकता है कि बही कडंसर कितनी types के होते हैं ठीक है अब जो main types आपने पड़ी होंगी वही आप उनको बताएं चाहें आपने उसके ओपर काम किया है ये नहीं काम किया आप उनको बताएं air cold water cold काडंसर जो main दो type हैं अब जो air cold काडंसर है इसकी भी आगए दो type है दो type को नकोंसी है जो आपने जिसके उपर काम किया हुए वो आप सो air cold air cold कडंसर की दो टाइब से पूछ सकता है ये भी उसका एक question हो सकता है उसको ये बताएं air cold ऐसे कडंसर forced conventional कडंसर और एक है natural conventional कडंसर अब इन में तोनों में क्या फरक है force से मुराद है कि आप kडंसर में से जो heat खारिज कर रहे हैं यहां उसकी refrigerant को ठंडा करे हैं वो किसी force से करने हैं इट समीन के कोई force use हो रही है fan एक force है mechanical force है जो mechanical एक अलक्ट्रिकली से हम उसको convert करते हैं mechanical में और fan को चलाते हैं fan को चलाने के बाद आप उसकी air heat transfer करते हैं कडंसर की तो हम एक force इस्तमाल कर रहे हैं तो जो आपका outdoor AC है वह आपका basically force conventional कडंसर है यानिकर उसके उपर force लग रही है तो वह आपकी heat transfer कर रहा है उसके बाद कुछ उते natural conventional कडंसर अब इन में कौन से हैं इन में जैसे आपका एक fridge है fridge के backside के उपर आपका एक condenser है वह आपका कौन सा कडंसर है वह आपका natural convention कडंसर है इस मिन के वह आपकी natural जो temperature है एंबियन टमपरेचर उससे आपकी जो रेफरीजर्ट है वह liquid में convert हो रही है तो यह उसके question हो सकते है कडंसर से बाकी वह आपसे और question कर सकता है वह कि कडंसर में रेफरीजर्ट का temperature क्या होता है आप उसको बताए कडंसर में रेफरीजर्ट अगर आपकी लिक्वर्ट तकरीबन 50% बन चुकी है इस मिन के उसके center में कडंसर के वहां पे आप अगर temperature करेंगे तो वह आपका 40 से 40 50 के दर्मियान centigrade temperature होगा अब इससे next आगे चलते हैं liquid land के उपर अब दोस्तो liquid land के उपर वह आप से दो से तीन question जो बहुत दुरूरी question है वह आप से पूछ सकता है कि liquid land के उपर क्या हम कौन कौन सी चीज़ों को लगा सकते हैं सबसे पहले अगर आपने देखा होगा किसी छोटे मोटे commercial unit cold storage वगएरा में काम किया होगा 8 से 10 ton unit के उपर यहां उसको देखा होगा सर्च किया होगा उसके उपर सबसे पहले liquid land के उपर एक side glass लगता है एक शीशा होता है उसको हम बोलते है side glass अब side glass के क्या काम होता है liquid तांके liquid जो हमें नजर आए cadencer का काम है gases को liquid में करना करना अब वो जो liquid बन जाता है वो cadencer की जो outline है वो आप से पूछ सकता है लिकुट लाईन कोहते हैं? आप उनको बताएं कैडंसर की relation और अक्सपैंशिन वाल से पहले वो हमारी लीकुट लाईन पहला है. अब, इस लीकुट लाईन के ऊपर आप ऐसे तीन से चार्ट बहुत हम पार्ट होते वो उनके नाम पूछे का सबसे पहले, आप उनको बताएं, side glass लग सकता है, liquid receiver इसके उपर लग सकता है, इसके उपर filter लग सकता है, और dry लग सकता है, liquid land के उपर, अब सबसे पहले side glass आगया, side glass के बारे उनको बुचे का उसका क्या फैदा होता है, वो क्यों लगाते हैं, या उसको बताएं, side glass से हमें liquid वो नजर आता है, क्योंकि गैसिस तो हमें नजर नहीं आती, तो liquid हमें नजर आ सकता है, हम देख सकते हैं, कि अगर उसमें bubble वगएरा होगे तो वो गैस होगी, अगर bubble नहीं है, तो bubble clear है, इसमें के बार-बार हमें side glass से नहीं नजर आ रहा, तो व हमारी complete liquid बन जाती है, उसके अगर आगे जाते हैं, तो हमें liquid receiver लगा सकते हैं, अब liquid receiver वो पूछ सकता है, या liquid receiver हम क्यों इस्ते हैं, आप उनको बताएं, liquid receiver के जैसे नाम से पता चादा है, कि वो liquid को receive कर रहा है, अब liquid receiver क्या है, उसकी shape ऐसी बनाई जाती है, कि उपर से वो एक side से उसकी liquid land connected होती है, दूसरी land से, जो हमारी liquid land दूसरी out है, liquid receiver की वो land connected होती है, अब जब हमारा liquid इसमें enter होता है, क्योंकि कडंसर का काम है, refrigerant को liquid में convert करना, अगर उसमें bubble हमें नजर आ जाते हैं, इसमें bubble के इसमें भी थोड़ी बहुत 5%, 10% इसमें vapor रहे गे हैं, तो वो क्या होगा, वो bubble हमारे उस liquid receiver में आएंगे, तो liquid हमारा नीचे से हमारे out हो जाएगा, क्योंकि उसके down side पे liquid की जो